पदर्मची जब से ऑक्सीजन का संकट शुरू हुआ है, मेरे फोन बचते रहते हैं, कभी कोई अस्पताल कहता है कि तीन घंटे की ऑक्सीजन बची है, कभी कोई अस्पताल कहता है कि दो घंटे की ऑक्सीजन बची है, हम कारण जानने की कोशिश करते हैं, तो पता चलता है कि पीछे किसी राज्य ने दिल्ली के लिए ओक्सिजन लाने वाले ट्रक को रोक रखा है साजनों पे तो 130 करोड लोगों का अधिकार है ना अगर दिल्ली में ओक्सिजन की फैक्टरी नहीं है तो क्या दिल्ली के 2 करोड लोगों को ओक्सिजन नहीं मिलेगी जिस राज़े में ऑक्सीजन की फैक्टरी है क्या वो दिल्ली की ऑक्सीजन रोख सकते हैं हमारे दिल्ली के किसी हस्पताल में अगर एक घंटे की आदे घंटे की दो घंटे की ऑक्सीजन बच जाए और लोगों की मरने की नौबत आ जाए तो मैं फोन उठा के केंदर सरकार में किस से बात करूँ आरे बोलना बुढ़े है बोलती की बंद हो गई भलत काफी ज्यादा गंबीर हो चुके हैं सर हम अपने लोगों को मरने के लिए तो नहीं छोड़ सकते इसे पालिटी की मिटिंग समझ के फस्क गया आपका आइडिया है ओक्सीजन एक्सप्रेस शुरू करने गा वो ओक्सीजन एक्सप्रेस शुरू करके वेस्ट बंगॉल और उडिसा से हमें ओक्सीजन दिलवाई जाए आइडिया नहीं अल्रेडी चल रहा है इसके बाद एक वेक्सिन की कंपणी ने अपने रेट जारी की है कि वो केंद्र सरकार को डेट 9.2 रूपए में और राज्ज सरकारों को चार सूपए में देंगे सर एक ही देश में एक ही समान के दो रेट कैसे हो सकते हैं वन नेशन वन रेट होना चाहिए नंगा करके नहला रहा यह कार टड़ोंगा यह हमारी जो परंपरा है हमारे जो प्रोटोकॉल है उसके बहुत खलाफ हो रहा है कि कोई मुख्यमंत्री ऐसी इन हाउस मीटिंग को लाइव टेली कास करे इस्चुस मी सर लाइव टेली कास चल रहा है लोग देख लोगों को उनके सवालों को जवाब अभी तक नहीं मिला पूरा का पूरा फोड़ डाला है